अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं OEM मशीन्स और डिफरेंट टाइप के motherboards के फ्रंट पैनल के पावर बटन पिन को आइडेंटिफाई कैसे करें और उसको मैनुअली ऑन कैसे करें। उससे पहले जिनको भी वन टाइम सॉल्यूशन चाहिए उनको मैं ये वाली ऑप्टीप्लेक्स सीरीज़ जो 330 से 380 तक और 745 से 780 तक जो सबका पैनल सेम है उसका पावर बटन पिन बता दूं। तो ये है पावर बटन पिन जिससे आप ऑन कर सकते हो किसी भी नियर बाय ग्राउंड पिन को शॉर्ट करके। अब जिसको भी लॉजिकली हर टाइप के पैनल के पावर बटन पिन को आइडेंटिफाई करना है तो आइए हम इस वीडियो में समझेंगे और इस मेथड से हर किसी बोर्ड में हमें आसानी होगी।
ये हमारे पास Dell Optiplex core two duo processor supported वाला एक सीपीयू का motherboard है। ये motherboard इसीलिए सेलेक्ट किया हूँ कि मैं इसका फ्रंट पैनल थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है। ये रहा इसका फ्रंट पैनल जो अलग से डिसेंबल कर दिया मैं, फर्स्ट टाइम पावर आकर जाएगा इसमें। उसके बाद इस पावर बटन से इसको मैनुअली ऑन करना पड़ेगा, तब जाकर ये ऑन होगा। ठीक है, ये पावर बटन से ऑन हो गया है। अभी तो इसको ऑफ कर देंगे। ये अलग से पैनल है जो कि मैं कैबिनेट से डिसेंबल करा हूँ। इस अगर ये पैनल अपने पास नहीं रहा या किसी और दूसरा कॉम्प्लिकेटेड motherboard है जिसका फ्रंट पैनल थोड़ा डिफरेंट है, आपको आइडेंटिफाई करना है वो स्विच कौन सा है जो ये बटन जिस पर वर्क कर रहा है, जिससे ये motherboard या तो किसी और का motherboard आपको कैसे ऑन करना है OEM मशीन्स का। नॉर्मली यूजुअली आपको जो रेगुलर motherboards आते हैं उसका तो एक ही पिन रहेगा motherboard ऑन करने के लिए। अब इस टाइप के OEM मशीन्स वाले motherboard या तो डिफरेंट टाइप के motherboard के पैनल आपको थोड़े से यूनिक रहेंगे, उसको आपको आइडेंटिफाई करने में दिक्कत होगी। तो ये इसके फ्रंट पैनल का केबल यहाँ पर अटैच्ड है इस motherboard को, हम इसको डिटैच करेंगे फर्स्ट। ये देखिए आप, इसका फ्रंट पैनल का कनेक्टर दूसरे motherboard से बड़ा है और इसमें पैनल के पिंस भी ज़्यादा है। इतने ज़्यादा सारे पिंस में से हमको आइडेंटिफाई करना है सिर्फ एक पिन जो पावर बटन का वर्क कर रहा है। उस एक पिन को हम इस मल्टीमीटर के ज़रिए यूज़ कर कर आइडेंटिफाई करेंगे। इसको कैसे यूज़ करना है, इसको आइडेंटिफाई करने के लिए इस पर ये पिन पर वोल्टेज क्या आता है, इम्पीडेंस क्या आता है, उसको ट्रेस करने का एक ही मेथड है। वो एक ही मेथड से आप सभी motherboard के फ्रंट पैनल के पावर बटन ट्रेस कर सकते हो और ट्रेस करने के बाद आपको इजीली पता चल जाएगा कौन सी पिन है, उसको शॉर्ट करते ही बोर्ड ऑन हो जाएगा।
पिन को आइडेंटिफाई करने के लिए फर्स्ट हमें फ्रंट पैनल के सेक्शन को देखना है motherboard में। सेकंड, उस सेक्शन में एनसी यानी नो कनेक्शन कहाँ पर है वो देखना है। थर्ड, उसके नियर बाई वोल्टेज चेक करना है जो अराउंड थ्री वोल्ट्स होगा। फोर्थ, आपको इम्पीडेंस चेक करना है जो 0.200 से 0.500 के इन बिटवीन होगा। फिफ्थ, आपको वो वाले पिन किसी भी ग्राउंड को शॉर्ट करके चेक करना होगा जिससे आपका बोर्ड ऑन होगा या नहीं।
इस मेथड से मैं सभी पिन्स का डाटा कलेक्ट करके आपको प्रैक्टिकली बताऊंगा ताकि आपको अच्छे से समझ आए।
motherboard को पावर कनेक्ट करने के बाद मल्टीमीटर को डीसी वोल्टेज पर सेट करें, जिससे इसका डीसी वोल्टेज पता हो, और मीटर का एक प्रोब ग्राउंड पर लगाने के बाद सभी पिन का वोल्टेज चेक करेंगे। पिन नंबर वन से, पिन नंबर वन, टू, थ्री।
यहाँ हमारे पास सभी पिन्स का डीसी वोल्टेज रिटर्न फॉर्म में रिकॉर्ड हो गया है।
मल्टीमीटर को डायोड मोड पर रखकर इम्पीडेंस चेक करना है तो पहले रेड प्रोब को ग्राउंड में रखें और ब्लैक, ब्लैक प्रोब से सभी पिन्स चेक करना है। ये मीटर का है डायोड मोड। पिन नंबर वन से चेक करेंगे, वन टू थ्री।
अब हमारे पास सभी पिन्स का इम्पीडेंस भी रिटर्न फॉर्म में रिकॉर्डेड है। अब ये वाली ड्राइंग में आपको अलग-अलग सिग्नल वाली पिन का वोल्टेज और इम्पीडेंस एक साथ देखने को मिलेगा। इस वाली ड्राइंग में हम कंपेयर करेंगे हमारे आइडेंटिफिकेशन मेथड को, जिसमें ये टू पिन्स आइडेंटिफाई हुई है जिसका वोल्टेज और इम्पीडेंस मैच हो रहा है, पर हम फर्स्ट प्रायोरिटी वो वाली पिन को देंगे जो एनसी यानी नो कनेक्शन के करीब है।
power button switch करने वाली पिन हमको यहाँ आइडेंटिफाई हो गई है। वही वाली पिन पे हमको थ्री पॉइंट के ऊपर वोल्टेज आ रहा है और परफेक्ट इम्पीडेंस के साथ। हम वो वाली पिन अब स्विच करेंगे किसी भी ग्राउंड पिन से, ठीक है। नज़दीक में ग्राउंड वाली पिन यही है, इससे स्विच हो गया है, पावर अब स्टार्ट हो गया है। अब थोड़ी देर में डिस्प्ले आ जाएगा मॉनिटर पर, ठीक है। डिस्प्ले आ गया है, ऑन करते ही बूट हो रहा है। इस तरीके से हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं और भी motherboards का फ्रंट पैनल का पिन।
इस वीडियो को देखने से आपको कुछ नया जानने को मिला तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें और शेयर करें और सजेशन के लिए कमेंट भी करिए।